दिखी मानी मुख्यमंत्री जी स्वयम खाद की जो विवस्ता है उसकी समीक्षा लगातार कर रहे हैं खाद की जो मात्रा है उसमें कहीं कोई कमी नहीं है लगातार किसानों को उचित मात्रा में समुचित जित्ती उनकी जरुरत उतनी और समय से खाद मिल सके इसकी संपूर्ण विवस्थाएं की गई है ये अलग बात है कि कॉंग्रेस की सरकार के समय जिस पकार से उसे कॉंग्रेस ने किसानों के साथ वादा खिलाफी की और जो उन्हों ने चुनाओं में वादा किया था कि मद्ध्यपदेश के किसानों का कॉंग्रेस दो लाग का करजा माफ करेगी और करजा माफ नहीं किया उसके कारण जो किसान डिफॉल्टर थे उनको भी हमने सुविधा दिये और मानी मुख्यमंत्री जी ने सपस्ट निर्देश दिये कि कोई भी किसान हो उसको खाद जरूर उपलब्द कराया जाए नगद में खाद पूरी तरह से कैश में खाद सभी को मि दिकत नहीं है मानी मुख्यमंत्री जी स्वयम इस विशह में लगातार केंद्री रसायन और फर्टिलाइजर मिनिस्टर मनसुख भाई मांडविया से लगभग रोज बात करते हैं और खाद की पूरी तरह आपूरती हो सके और उसका डिस्टिबूशन भी ठीक ढंक से हो सके इसकी समुच्च वेवस्था की जा रही है कांग्रेस पहले ये तो बता दे कि उन्होंने मद्यपेदेश के लाखों किसानों को डिफॉल्टर क्यों कर दिया कांग्रेस इस बात का जवाब दे कि किसानों को कांग्रेस ने दो लाख का करजा माफ क्यों नहीं किया आज का करजा माफ होगा और यदि करजा माफ नहीं होगा तो दस दिन में मुख्यमंत्री को हटा देंगे इस बात का वो जवाब दे किसानों को जो भी दिक्कत आई है उसकी जुम्मेदार कांग्रेस है कांग्रेस ने किसानों के साथ छलावा किया है किसानों को जो चुनाओं में वादा किया था वो पूरा नहीं किया कांग्रेस को इसका जवाब देना चाहिए